ये कहानी जो नाम के लड़की पराधारित है जिसे नशे की गंदिलत लग जाती है और उसकी मा उसकी इसी लट को छुडाने के लिए उसके साथ घप घप करती है आगे उन दोनों के बीच में क्या होता है वो हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं ज अपनी मा कैथरिन और सौतेले बाप दोगस के साथ रहता था जो की सच में दोगला था और सब लोग साथ में लंच कर रहे थे जो अपने सौतेले बाप से जादा खुश नहीं था और उसकी मा कैथरिन एक सिंगर थी और जो के असली पिता इटली में टीचर थे कैथरीन अपनी म्यूजिक शो के लिए दोगलस के साथ इटली जाने का प्लाइन बनाती है जिस पर जो भी वहाँ जाने की जित करता है लेकिन कैथरीन उसे मना कर देती है दोगलस अपनी कार साइट कर रहा था तभी उसका कार एक्सिडेंट हो जाता है कार एक्सिडेंट जादा तेज नहीं था फिर भी दोगलस की मौत हो जाती है कैथरीन अधी विद्वा हो जाती है और इस बात का दूख कैथरीन के साथ साथ जो को भी था इसके बात कैथरीन अपना मूठ ठीक करने के लिए जो को अपने साथ लेके इतली जाती है वहाँ पहुचने के पाद जो के बहुत सारे दोस्ट बन जाते हैं लेकिन एरियाना नाम के लड़की उसके लिए खास थी उसके बाद जो उसे मूवी दिखाने के लिए ले जाता है जहां दोनों पहुचके बक्चोदी के फॉर्म भरने लग जाते हैं और वहाँ दोनों साइड में जाके लब-लब आटा करने लग जाते हैं उसके पाद जो अपनी मा के म्यूजिक शो में जाता है जहां समलोग उसकी तारीफे कर रहे थे जिसे देखके जो भी काफी खुश होता है और जो को अपनी मा पे फ्राउट फील होता है कैथरिन अब बहुत जादा पॉपिलर हो जाती है और अगले दिन कैथरिन के एडवाइजर उसे बूलती है अरे कल मुही कल तेरे बेटे जो का बर्दे है जिस पर कैथरिन बोलती है कि अरे मैं तो उसे भूली गई थी तब ही वहाँ जो पहुचता है और वो थोड़ा नाराज हो जाता है कि उसकी मा उसका बर्दे कैसे भूल जाती है उसके बाद उसकी मा उसे मनाती है और अगले दिन कैथरिन उसके बर्दे पे बहुत बड़ी पार्टी देती है वो पार्टी में काफी पी लेती है जिसके बाद वो कंगारू टांस करने लगती है जो को ये सब बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता और मॉम की कंगारू डांस से वो थोड़ी शर्म इंदिगी फिल कर रहा था इसलिए वो अरियाना को लेके किसी कोने में चले जाता है कैथरिन भी उसे ढूनते हुए वहाँ पहुच जाती है जहां जो और एलियाना लवलपाटा कर रहे थे जिसे देखके कैथरिन काफी खुश हो जाती है लेकिन जैसे ही कैमरा एंगल चेंज होता है तो हम देखते हैं वो एक नशीली इंजेक्शन लगवा रहा था उसके गुस्से में कैथरिन वॉल पे हाथ मारने लगती है और एरियाना स्लो मोशन में वहाँ से निकल जाती है घर पहुचने के बाद कैथरिन उसे नशे के बारे में पूचती है जिस पे जो गुस्से में समान तोड़ने लगता है जो को पियानो बजाना बहुत पसंद था और थोड़ी देर में कैथरिन उसे पियानो बजाने को बोलती है और जब वो पियानो बजाने लगता है तब कैथरीन उसके हाथ में injection का निशान देखने लगती है पर जो उसे धक्का दे के उससे लड़ने लगता है पर जब कैथरीन उसके हाथ को देखती है तो उसके हाथ में छेद नहीं बलकि छेदी सिंग बन चुका था उसके बाद जो घर से निकल के आवारा कुटो के तेरा भटकने लगता है और वो शाम को घर के बाहराग के बैठ जाता है तब कैथरीन उसके पास आती है जिस पर जो बोलता है मुझे अपने पापा से मिलना है जो को काफी ठंड लग रही थी इसलिए कैथरीन उसे अपने साथ अंदर ले जाती है उसकी तबयत काफी खराब हो जाती है और कैथरीन एक डॉक्टर को बलाती है जिस पर डॉक्टर उसे बोलता है कि ये नॉर्मल बुखार नहीं है ये जादा नशे की वज़े से हुआ है कुछ समय तक इसे नशे सक दूर रखो और उसके बाद सब ठीक हो जाएगा उसके बाद कैथरीन काफी सैड रहने लगती है और एक दिन वो कहीं से आ रही थी तब ही उसे अपनी गाड़ी में एक लड़का दिखाई देता है जिसका नाम मुस्तुफा था और ये वही बच्चा था जो जो को पाउडर बेचता था घर पहुशने के बाद वो कैथरीन से बोलता है कि जो तुमारे पैसे चुरा के मुझसे पाउडर खरीगता था जिस पर कैथरीन उसे बोलती है कि तुम्हें इतनी से उमर में ये सारे काम नहीं करने चाहिए जिस पर मुस्तुफा बोलता है कि ये मेरा लास्ट टाइम है और इसके बाद मैं अपने कंट्री वापस जा रहा हूँ वो कैथरीन को एक पुडिया देता है और कहता है कि जो को इसकी काफी जरूरत है वापस आने पर कैथरीन को पता चलता है कि जो अब पहले से काफी जादा ठीक हो चुका है और रात में दोनों कैंडलाइट के साथ डिनर करना शुरू कर देते हैं पर डिनर अच्छा ना बनने की वज़े से जो का मूड खराब हो जाता है जबकि खाना जो ने खुद बनाया था और वो गुस्सा होके वहाँ से चला जाता है खुद खाना बनाकर खुद गुस्सा कमाल है उसके बाद कैथरीन जान मुझके उसे वही पुडिया देती है जिसे देखके वो काफी खुश हो जाता है उसे लेने के लिए जो खाली इंजेक्शन ढूडने लगता है लेकिन उसे खाली इंजेक्शन कहीं नहीं मिलता जिसके गुस्से में वो अपना हाथ काटने लगता है उसका हाथ देखके कैथरीन काफी डर जाती है और वो उसके हाथ पे किस करने लगती है पर जो कैथरिंग का हाथ नीचे ले जाता है जिसके बाद कैथरिंग भी उसका हिलाने लगती है अगले दिन कैथरिंग अपने म्यूजिक प्रैक्टिस के लिए अपने म्यूजिक टीचर के पास जाती है जहां जो भी पहुँच जाता है जिसे देख के कैथरिन काफी खुश हो जाती है उसके बाद कैथरिन और जो कार में बैटके कहीं जा रहे थे पर रेलवेई फाटक पे उन्हें गाड़ी रोकनी पड़ती है जहां कैथरीन जो को पताती है कि मैंने फर्स टांग तुमारे पापा को यहीं किस किया था और उसके बाद कैथरीन जो को भी वहीं किस करती है कैथरीन उसे घुमा रही थी और उसे म्यूजिक स्कूल के पास ले जाती है पर जो को वहाँ ठीक नहीं लगता इसलिए Catherine उसे दूसरी जगा घुमाने के लिए ले जाती है पर बीच जंगल वाले रास्ते में ही उनके गाड़ी का टायर पंचर हो जाता है Catherine जैसे ही उस गाड़ी का टायर चेंज करती है तो जो उस गाड़ी को लेके वहाँ से भाग जाता है और Catherine भी उसके पीछे भागती रह जाती है कुछ देर बाद Catherine वहाँ पे एक आदमी से हल्प मांगती है और वो आदमी अपनी गाड़ी पैट्रोल पंप के पास ले जाता है जहां Catherine को अपनी गाड़ी दिखाई देती है और Catherine अपने साथ उस आदमी को अंदर लेके चली जाती है और उस आदमी के साथ प्यार महबत वाली बाते करने लगती है जिससे जो की पिछवाड़े में आग लग जाए और हो तब बिल्कुल ऐसा ही है जो की पिछवाड़े में आग लग जाती है और वो पागलो जैसी हरकते करने लगता है वो काफी गुसे में था तब Catherine उसे बताती है मैं ये सब मजाग कर रही थी और मैं तुम से ही प्यार करती हूँ उसके बाद दोनों घपा घप करने वाले थे लेकिन जो वहाँ से गुसे में चला जाता है अगले दिन Catherine जो को अपने पिता से मिलवाने के लिए स्कूल ले जाती है जहां उसके पिता एक स्कूल टीचर थे जहां वो बच्चों को बोलता है कि कल से तुमारी चुट्टी है जो अपने पापा की जूते पहन लेता है और अपनी जूते वहीं चोड़ देता है ताकि वो अगले दिन अपने जूते बदलने के लिए उनके घर जा सके और अगले दिन जो अपने पापा के घर जाता है उसके बाद जो अपने पिता से एक fact check के तरफ सवाल पूछता है कि क्या आपको पता है आपका एक बेटा भी है वो बोलता है कि हाँ मुझे पता है जिस पर वो उससे पूछता है कि तुम कौन हो और मेरे बेटे के बारे में तुम्हें ये सारी बाते कैसे पता जिस पर जो बोलता है कि मैं आपके बेटे का दोस्त हूँ और आपका बेटा यानि कि मेरा दोस अब मर चुका है और कल आपकी वाइफ का म्यूजिक शो है यह सब बोल के जो वहाँ से चला जाता है और अपनी माँ से जाके बोलता है कि पापा बहुत अच्छे है उसके बाद कैथरिन अपने म्यूजिक शो पे जो और उसके पापा को एक साथ देखती है जहां कैतरिन उनसे बोलती है जो हमारा तुम्हारा हम सब का प्यारा बेटा है जिसके बाद जो के पापा जो के पास जाते हैं और बूम एक खिचा के चाटा लगाते हैं पर जो को इस बात का बिलकुल भी पुरा नहीं लगता क्योंकि ये चाटा उसके बाप ने मारा था और ये मूवी यहां खतम हो जाती है ऐसी और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेच को लाइक करें धन्यवाद